आप लोग एक ही टॉपिक पर बार बार वीडियो बनाने की डिमांड्स करते हो। खैर कोई बात नहीं, आप लोगों को तो काम ही है, कमेंट्स करना ही है कि इस टॉपिक पर वीडियो बनाएंगे। जब आप लोगों को देखने में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो मुझे क्या प्रॉब्लम हो सकती है वीडियो बनाने में। तो देखिए दोस्तों, आज ये वीडियो बहुत ध्यान से ज़रूर देखना, हो सकता है कि वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग हो सकता है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ, कुछ लोगों के मन में बहुत से डाउट अभी भी यहाँ पर चल रहे हैं कि क्या SBI का जो insta saving account है क्या zero balance account है, और जो हम रेगुलर सेविंग अकाउंट ओपन कराते हैं और insta saving account दोनों में क्या डिफरेंस है, किस में क्या मिलता है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहना। नमस्कार दोस्तों, मैं SatyendraMehra, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पर। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं SBI का रेगुलर सेविंग बैंक अकाउंट, जो कि हम ऑफलाइन अपनी होम ब्रांच जाते हैं और वहाँ पर अकाउंट ओपन कराने के लिए जो फॉर्म फिलअप करते हैं और आपका जो अकाउंट ओपन हो जाता है उसको रेगुलर सेविंग अकाउंट बोलते हैं, जिसमें आपको चेकबुक मिलती है, पासबुक मिलती है, atm card मिलती है, जो कि आप इंटरनेशनल यूज में ले सकते हो। लेकिन कुछ लोगों के मन में ये भी रहता है कि क्या ये भी zero balance account है, तो यहाँ पर नहीं है। आप लोगों को पहले से ही पता होगा कि हमको यहाँ पर तीन लेवल में डिवाइड किया गया है, गांव के हिसाब से, सिटी के हिसाब से, कि आपको यहाँ पर मंथली एवरेज बैलेंस मेंटेन करने की ज़रूरत पड़ती थी पहले भी और आगे भी, लेकिन लॉकडाउन के कारण अभी इससे छूट मिली चुकी है। आप यहाँ पर मंथली एवरेज बैलेंस अभी के हाल में नहीं रखोगे तो अभी आपसे कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। फ्यूचर में ये लोग कर सकते हैं, अभी भी कोई फिक्स नहीं है। तो ये तो रही रेगुलर सेविंग अकाउंट की बात। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं SBI के insta saving account की, जो कि आप अपने मोबाइल से ऑनलाइन पाँच मिनट के अंदर अंदर ओपन कराते हो आधार कार्ड और पैन कार्ड के थ्रू। तो आपको तुरंत से ही अकाउंट नंबर और CIF number मिल जाता है। हालांकि मिल तो जाता है, नो प्रॉब्लम, लेकिन आपको एक साल के अंदर अंदर अपनी होम ब्रांच जाना पड़ता है फिजिकली, वहाँ पे full kyc complete करने के लिए। और जैसे आपकी full kyc complete हो जाती है तो आपका जो अकाउंट है यहाँ पर कंटिन्यू हो जाता है, यहाँ पर रेगुलर नहीं होता। एक बात का ध्यान में रख लेना, बहुत से लोगों के कमेंट्स आने वाले हैं, यहाँ पर कंटिन्यू होता है ना कि यहाँ पर रेगुलर होता है। तो कंटिन्यू का कहने का मतलब है कि जब आप अपनी इच्छा से इस अकाउंट को क्लोज कराओगे तब ये क्लोज होगा, वरना ये ऑटोमेटिक से क्लोज नहीं होगा। यही फ़ायदा है full kyc करने का। insta saving account open कराने के बाद लोगों के मन में अभी भी बहुत सी यहाँ पर कंफ्यूजन है, क्या ये अकाउंट पूरी तरीके से जो zero balance account है या फिर नहीं है। मतलब दोस्तों कहने का मतलब है zero balance से मतलब यही है कि आपको यहाँ पर मंथली एवरेज बैलेंस जो हम रेगुलर सेविंग अकाउंट में रखते हैं इस पे हमको रखने की ज़रूरत है या फिर नहीं है? अगर नहीं रखेंगे तो क्या हमसे बैंक वाला चार्ज करेगा? तो जी दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर हंड्रेड वन परसेंट कह सकता हूँ कि ये पूरी तरीके से जो zero balance account नहीं है और ना ही ये फ्यूचर में रहेगा। ऐसा नहीं है कि अभी है, मतलब zero balance account अभी है फ़िलहाल में, अभी कोई आपको यहाँ पर चार्ज नहीं ले रहा है। तो इसका कहने का मतलब ये है, ऐसा मतलब नहीं है कि आपको ये लाइफ टाइम तक आप मेंटेन नहीं करोगे तो आपसे कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। ये थोड़े समय के बाद यहाँ पर चेंज हो जाएगा। पहले 2000 तक ही छूट थी मंथली बैलेंस एवरेज रखने की, इसके बाद से 31 अप्रैल, इसके बाद से 31 मार्च 2019 तक ही थी। आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बता देना कि आपको यहाँ पर इंस्टा सेविंग अकाउंट में अगर आप मंथली एवरेज बैलेंस मेंटेन नहीं करते हो तो आपसे बैंक में चार्ज लगता है या फिर नहीं लगता है, या फिर आपको अभी तक छूट ही मिली हुई है। अब बात कर लेते हैं इंस्टा सेविंग अकाउंट में हमको चेकबुक और पासबुक या फिर इंटरनेशनल debit card मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। तो दोस्तों इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको एक लिंक दे दूंगा, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके आराम से रीड कर सकते हो। मैं भी आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, अगर आपने अकाउंट ओपन करा लिया तो आपको इस अकाउंट में आपको ना तो पासबुक मिलेगी, ना तो चेकबुक मिलेगा और ना ही इंटरनेशनल कोई atm card मिलेगा। बेसिक सा एक रुपये कार्ड मिलेगा। अब आपके मन में एक और सवाल आता होगा कि जब हमको ना तो पासबुक मिलेगी ना तो चेकबुक मिलेगी, अगर कहीं पर ज़रूरत पड़ेगी हमको अपना स्टेटमेंट लगाने की तो हम कहाँ से लाएंगे। तो यहाँ पर बैंक ये कहता है कि आपको जो भी आप ईमेल आईडी यहाँ पर लिंक कराओगे दोगे तो उसी ईमेल आईडी पे हम आपको हर महीने ईमेल करते रहेंगे। आपके स्टेटमेंट आपने जो महीने भर में लेन देन किया है वो ईमेल से आपके आते रहेंगे। और अगर आपने नेट बैंकिंग बनाया है इसी atm card के थ्रू तो आप बहुत अच्छी बात है, आप उसके थ्रू वहाँ पर डाउनलोड करके और प्रिंट करके कहीं पर भी लगा सकते हो, आपको कोई भी दिक्कत आने वाली नहीं है। अब बात कर लेते हैं जो इंस्टा सेविंग अकाउंट है उसमें पैसों का लेन देन कितना होता है। तो दोस्तों आप यहाँ पर इस अकाउंट में एक लाख तक जमा कर सकते हो और इसके बाद से एक साल के अंदर अंदर आप दो लाख तक यहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हो, मतलब दो लाख तक का आप यहाँ पर लेन देन कर सकते हो, कोई भी दिक्कत आने वाली नहीं है। अब लोगों के बहुत से यहाँ पर कमेंट्स आने वाले हैं कि हमने तो इंस्टा सेविंग अकाउंट ओपन कराया है डिजिटली और हमको यहाँ पर इस प्रकार से आप देख सकते हो कि उनको पासबुक भी मिल चुकी है। कुछ लोग तो बोलते हैं कि हमको तो यहाँ पर चेक बुक भी मिल चुकी है। तो मैं आपको बता सकता हूँ, मैं जो बता रहा हूँ उनके नियम के अनुसार बता रहा हूँ। आपको अगर ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको अपनी होम ब्रांच जाना पड़ेगा, वहाँ पर फिजिकली जाके पूछना पड़ेगा कि मैं एक इंस्टा सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहता हूँ, इस अकाउंट के थ्रू मुझे एक बैंक की पासबुक मिलती है, चेकबुक मिलती है या फिर नहीं मिलती है। आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बता देना किस किस को मिली है और किस किस को नहीं मिली है। और अगर आपके मन में अभी भी कोई छोटे मोटे कोई कन्फ्यूजन है, कोई डाउट है बैंक से रिलेटेड और भी कोई दूसरे टॉपिक से रिलेटेड, तो कमेंट तो है ही है, उसमें मुझे ज़रूर पूछ लेना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज की वीडियो में बस इतना ही काफ़ी हो गया है।